तो हेलो गाइस, तो आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग pan card के फॉर्म को कैसे भर सकते हो। लेकिन उससे पहले जिन लोगों को ये नहीं पता है कि ये फॉर्म कितने पेज का है और ये फॉर्म आपको कहां से मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं ये जो न्यू pan card का फॉर्म है ये दो पेज का फॉर्म होता है। और अगर आप लोग इस फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग न्यू pan card के फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग इस फॉर्म को कैसे भरेंगे। तो इस फॉर्म का जो पहला पेज है उस पर तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चिपका लेना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक फ़ोटो आपको यहाँ पे इस लेफ़्ट साइड में चिपकाना है जो कि पासपोर्ट साइज़ में होगा, और जो दूसरा वाला फ़ोटो है वो आपको नीचे से थोड़ा सा कट कर लेना है और उसको आपको यहाँ पे राइट साइड में चिपका लेना है। तो कुछ इस तरीके से आपको सबसे पहले दो फ़ोटो चिपका लेना है जिसका भी आप फॉर्म भर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है फुल नेम का। तो फुल नेम जब आप लोग यहाँ पे लिखेंगे तो उससे पहले आपको यहाँ पे टाइटल सेलेक्ट करना है। तो टाइटल में है श्री, श्रीमती, कुमारी और मास्टर। तो जैसे अगर कोई आदमी है बीस पच्चीस साल का या अट्ठारह साल से ज़्यादा है तो आपको यहाँ पे श्री वाले ऑप्शन पे टिक करना है, मतलब उसके लिए आपको टाइटल में श्री लगाना है। और अगर कोई लेडीज़ है जिनका शादी हो चुका है तो उसमें आपको श्रीमती पे टिक करना है। और अगर कोई लड़की है जिसका शादी अभी तक नहीं हुआ है तो उस तो वैसे में आपको कुमारी वाले ऑप्शन पे टिक करना है। तो टाइटल में तो ये ऑप्शन आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे है अगला, यहाँ पे फुल नेम में ही सबसे पहला ऑप्शन है लास्ट नेम का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लास्ट नेम लिखना है। जैसे मान लीजिए आप जिसका pan card का फॉर्म भर रहे हैं उनका नाम है राजकुमार, तो आपको यहाँ पे लास्ट नेम सबसे पहले लिखना है, मतलब जो उनका नाम कुमार लास्ट नेम है वो सबसे पहले यहाँ पे लिखना है। इसके बाद है यहाँ पे फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम जो भी उनका है, जैसे राज नाम है तो यहाँ पे फर्स्ट नेम में राज आ जाएगा। अब जैसे इस फॉर्म में मेरा नाम है गौरव कुमार, तो यहाँ पे मैंने लास्ट नेम में कुमार लिखा है और फर्स्ट नेम में गौरव लिखा है। और इसके बाद यहाँ पे जो दूसरा ऑप्शन है उसमें ये पूछा गया है कि आप अपने pan card पे क्या नाम चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना नाम पूरा सीधा सीधा लिख देना है, मतलब जैसा आपका नाम है। इसमें मेरा पूरा नाम है गौरव कुमार, तो यहाँ पे मैंने गौरव कुमार ऐसे मतलब फर्स्ट नेम फिर लास्ट नेम ऐसे करके लिख दिया है। तो इस तरीके से आपको अपना नाम लिख देना है। इसके बाद अगला ऑप्शन है कि आपको किसी और नाम से भी जाना जाता है, तो अगर हाँ तो आपको यहाँ पे यस पे टिक करना है और अगर नहीं तो आपको यहाँ पे नो पे टिक कर देना है। इसके बाद अगला ऑप्शन है जेंडर का। तो जिसका भी आप फॉर्म भर रहे हैं अगर वो मेल है तो आपको यहाँ पे मेल पे टिक करना है और अगर वो फीमेल है तो आपको यहाँ पे फीमेल पे टिक कर देना है। तो इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ का। तो आप लोग अपने कस्टमर के aadhar card पे देख लेना कि उनके aadhar card पे उनका क्या डेट ऑफ बर्थ है और वही date of birth same to same आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है कि क्या आप अपने pan card पे अपने मदर का नेम चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में नो पे टिक कर देना है, क्योंकि pan card पे फादर का नेम ही आता है, चाहे वो मैरिड वुमेन हो या फिर अनमैरिड हो। इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है फादर नेम का। तो आपके aadhar card पे आपके फादर का नेम जो भी लिखा हुआ है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने फादर का लास्ट नेम लिखना है और इसके बाद आपको अपने फादर का फर्स्ट नेम लिखना है। जैसे मेरे फादर का नाम है राजेश कुमार, तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कुमार लिखा है, उसके बाद फर्स्ट नेम में राजेश लिखा है। तो कुछ इस तरीके से आपको अपने फादर का नाम लिख देना है। इसके बाद नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको, एक फादर नेम का, एक मदर नेम का। तो इसमें बेसिकली ये पूछा गया है कि आप अपने pan card पे किसका नेम चाहते हैं। तो मैं अपने pan card पे अपने फादर का नेम चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं फादर नेम पे टिक कर दूँगा। इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है एड्रेस का। तो एड्रेस में बेसिकली आपको अपना एड्रेस लिखना है। तो जो भी आपके aadhar card पे एड्रेस दिया हुआ है तो वही एड्रेस सेम टू सेम आपको यहाँ पे लिख देना है। तो सबसे पहले आपको अपना हाउस नंबर लिखना है, उसके बाद आपको अपना विलेज लिखना है, फिर पोस्ट ऑफिस, फिर डिस्ट्रिक्ट, फिर स्टेट और उसके बाद आपको पिन कोड लिखना है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे एड्रेस वाले कॉलम में अपना एड्रेस लिख देना है। और इसके बाद यहाँ पे जो हमारा pan card का दूसरा पेज है तो वो यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं। तो जब आप लोग pan card का दूसरा यहाँ पे फॉर्म भरोगे, मतलब एक ही फॉर्म का जो दूसरा पेज अब आप भरोगे, तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है ऑफिशियल एड्रेस का। तो यहाँ पे जो पहले एड्रेस हमसे पूछा गया था वो था रेजिडेंशियल एड्रेस, मतलब घर का एड्रेस। और अब यहाँ पे जो हमसे एड्रेस पूछा जा रहा है वो है ऑफिशियल एड्रेस, मतलब ऑफिस का एड्रेस। तो यहाँ पे हम ऑफिस का एड्रेस नहीं देना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे दो लाइन खींच के ऐसे एन ए लिख देना है, मतलब हमें ये एड्रेस नहीं देना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे आपको रेसिडेंस वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है मोबाइल नंबर का और ईमेल आईडी का। तो आप लोग अपने pan card में जो सा भी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिंक करवाना चाहते हैं तो वही मोबाइल नंबर और वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे लिख देना है। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है स्टेटस ऑफ अप्लीकेंट। तो अप्लीकेंट में आपको यहाँ पे इंडिविजुअल वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है बारहवें नंबर पे, यहाँ पे आपको अपना aadhar card नंबर लिखना है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपना aadhar card नंबर लिख देंगे। और इसके बाद यहाँ पे जो नीचे बॉक्स दिया गया है तो इसमें आप लोग अपना नाम लिख देंगे सेम टू सेम जैसा आपके aadhar card पे लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ते, तेरहवें नंबर पे ऑप्शन दिया हुआ है सोर्स ऑफ इनकम। तो सोर्स ऑफ इनकम में अगर आप सैलरी पर्सन है तो आप यहाँ पे सैलरी भी टिक कर देंगे। वैसे अगर आप यहाँ पे नो इनकम पे भी टिक कर देंगे तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है रिप्रेजेंटेटिव एसेस। तो इसमें आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव में उनकी डिटेल डालनी होती है जो 18 साल से कम अगर pan card बनवा रहे हैं। मतलब जैसे मान लीजिए कोई लड़का है जो 18 साल से कम है और अगर वो अपना pan card बनवाता है तो वैसे में रिप्रेजेंटेटिव में उसको अपने फादर की डिटेल यहाँ पे डालनी होगी। और अगर किसी की एज 18 साल से ज़्यादा है तो उसको यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव में कोई भी डिटेल डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पे डबल लाइन यहाँ पे खींच के एन ए लिख देना है बस।
और इसके बाद यहाँ पे पंद्रहवें नंबर पे ऑप्शन दिया हुआ है डॉक्यूमेंट्स का। तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि आप लोग प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन और एड्रेस का, आधार का, डेट ऑफ बर्थ का आप लोग क्या प्रूफ देंगे। तो तीनों में आपको यहाँ पे aadhar card ही लिख देना है, क्योंकि सिर्फ aadhar card से ही आप अपने pan card को बनवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सोलहवें नंबर पे आपको अपना नाम लिख देना है और इसके बाद उसके आगे जो बॉक्स दिया गया है उसमें आपको his her self ऐसे लिख देना है। और यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है प्लेस डेट का, तो जहाँ से भी आप इस फॉर्म को भर रहे हैं तो प्लेस में आपको उस शहर का नाम लिख देना है और जिस दिन आप लोग इस फॉर्म को भर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पे लिख देना है। तो ये करने के बाद यहाँ पे जो आपका फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। और बस आपको एक और काम करना है, आपको इस फॉर्म पे साइन करना है या करवा लेना है जिसका भी आप ये फॉर्म भर रहे हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले मैंने बताया था यहाँ पे फ़ोटो चिपका लेना है। तो फ़ोटो चिपकाने के बाद सबसे पहले एक साइन तो आपको इस वाले बॉक्स में कुछ इस तरीके से करवा लेना है कस्टमर से, और इसके बाद दूसरा साइन आपको कुछ इस तरीके से करवाना है, आधा फ़ोटो पे आधा बाहर। तो दो साइन आपको पहले वाले यहाँ पे पेज पे करवाना है और यहाँ पे सेकंड पेज जो है हमारा फॉर्म है वो उसमें आपको एक लास्ट साइन यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऐसे करवा लेना है। तो टोटल मतलब इस फॉर्म में तीन साइन करवाने होते हैं आपको, और ये साइन करवाने के बाद ये जो आपका फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद pan card बनाने के लिए आप इस फॉर्म को अपलोड कर सकते हैं। तो गाइज़ इस तरीके से आप लोग एक नए पैन कार्ड का फॉर्म भर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।